समन संग समन संग का जो कॉंसेप्ट है जो सार है या जो वसेष्टा है या जो इसके अंदर है वो सबसे पराना है पहले वाले को कोई जानता नहीं और जो बुद्ध ने बताया सिखाया उसको धरम में बदल दिया रिलिजिन में बदल दिया धम में बदल दिया तो वो छोटा हो गया और जो बावा साव अंबेटकर ने सम्विधान में दिया उसको लोक सवाह के नाम से जाने लगे और जो सम्विधान के अंदर धाराएं होती हैं अनुच्छेद होती हैं उसके नाम से जाने लगे पर ये जो धरोवर है ये जो नियम है ये जो सिस्टम है ये पुराने हैं और हमारे हैं समणों के हैं और हम समण हैं इस बात को हमारे लोग नहीं जानते और कोई बताने को भी त्यार नहीं है कि हमारी आइडेंटिटी है क्या हमारी पहचान है क्या यहां जब हम आरंभ में मिलने लगे जुलने लगे तो कोबिट का समय पांच मई दो हजार इक्टिस अभी पांच मई दो हजार तेईस आने वाली है उस दिन हमारा डबल डे है क्योंकि उस समय जो महा समर्थ है जोनोंने भिक्कु संकी और भिक्कु संकी नियम बनाए और जो राजा और प्रजा के लिए भी जो नियम दिये उनका जनन दिन, उनका मरन दिन और उनका ग्यान दिन तीनों एक दिन है और पांच मई को हमने पहली जूम मीटिंग की और जूम मीटिंग में हम ऐसे ही मिलने लगे समस्या पर बातचित करने के लिए सुरू में हम समस्या पर बातचित करते थे आपस में इंट्रोटेक्शन करते थे और निस्कस निकालने की कोशिश करते थे कि आखिर हम परिशान क्यों हैं, क्या कारण है, क्या इसका निवारण है तो सभी तरह के लोग यहां आते थे जिनको लगता था कि राजनिती मास्टरचा भी है वो बर्चल के हिसा लेते थे, वैसे भी भारत में राजनितिक लोग जादा बर्चल के हिसा लेते हैं क्योंकि यहां सोचने समझने की जो ताकत है वो टीवी ने, निउस्पेपर ने, पत्रिकाओं ने, एफेम पे समाचारों ने और आपस में चर्चा ने एक ही पॉइंट पर सीमित की हुई है पूरा अखवार राजनितिक जो सूचनाएं होती हैं, घटनाएं होती हैं, उनसे भरा रहता है टीवी के अंदर 24 घंटे राजनितिक विश्टेशन चलता रहता है जो पत्रकाएं हैं, जहां भी हैं, सब राजनितिक बात चलती रहती है ऐसा लगता है जैसे राजनितिक के अलावा कोई सब्जेक्ट ही नहीं है मतलब राजनितिक की चर्चा सही सब चीज मिल जाएगी यह हमारे दिमाग में ढाला गया जो पिचार पिचार के साधन हैं उनके द्वारा तो यहां राजनितिक लोग भी आते थे, उनकी बहुत सारी महत्वक कांचाएं होती थी बड़ी बड़ी इक्चाएं होती थी उनको लगता था कि यहां लोग इखटे होने आप हो रहे हैं, शुरू हो रहे हैं तो यहां तवा गरम है, यहीं रोटी सिख लो तो दो चारों ने फटापट आटा गूंत के रोटी बेल के डाल भी दी पर यहां कहां रोटी सिखने वाली थी, क्योंकि यहां राजनीती सबसे बाद का सब्जेक्ट है और समाजनीती, लोकनीती सबसे पहला सब्जेक्ट है समाजनीती और लोकनीती अगर पिरजानीती अगर चलती है कहीं और बड़ी नीनीती चलती है तो वहां राजनीती बहुत छोटी और बॉनी हो जाती है आप समझ सकते हैं कि जैसे सरीर का मुख्य भाग अगर सर है सिर है, हैड है और सबसे नीचे का भाग जिसको पैर मानते हैं तो राजनीती नीचे के भाग में आती है और समाज नीती और जो हमारी एक नीती है वो उपर खिस्से में आती है वो उपर मुख है, हैड है वो तो यहां बाचीत होने लगी और बाचीत में सारे लोग अपने अपने तर्क, वितर्क, कुतर्क सब यहां देते थे सवाल आते थे सवालों के जवाब देने लगे सवालों के जवाब देने वालों की संखिया बढ़ने लगी सवाल करने वालों की संखिया बढ़ने लगी और लोग अपनी बुद्धी का विकास करने लगे और जितनी बुद्धी का विकास इस पलिट फार्म पे हुआ उतना कहीं नहीं हुआ क्योंकि जो लोग ये मांगे चलते थे कि अब तर्क वितर्क का कहीं कोई जगे नहीं और एंड है जिन संग्ठनों के लोग ये कहते थे कि हम जागरे थे हैं जागे हुए हैं उनको भी यहां पता चला कि वो जागे हुए लोग नहीं हैं, वो सोय हुए लोग हैं, पर यह बात किसने उनको बताई नहीं, यहां चर्चा में यह बात निकल के आई कि वो सोय हुए लोग हैं, तो यहां वाद विवाद भी खुब होते थे, खुब सारा यहां होट टॉक्स ह यहां आट पाई लोग तूटके चले भी जाते थे के वार दुबारा आ जाते थे जिनको यहां रोटी सेखनी थी उनके तबंब उड़ गए उनके चूले उड़ गए तो वह अपनी रोटी आटा लेके चले गए राजनितिक बात नहीं बन पाई कुछ लोगों ने यहां पैस system वो culture यहां नहीं है, यहां social culture है, यहां सामाजी culture है, इसलिए सामाजी culture में पैसा सबसे बाद में आता है, पैसे का लेंदेन यहां नहीं होने दिया गया, तो चंदा भी यहां बंध हो गया, तो सम्विधानी बात होने लगी तो समविधान तो वही है जो सुरू से समण का समण लोगों का क्योंकि समविधान को अगर ने को डे में बदलेंगे ने और डे एक ही सब्द होते हैं तो वो बनता है सम विधान यानि सम विधा और डे जैसे समण में जो डे लगता है तो सम और रे के बीच में सिर्फ विधा आती है यानि सम को अलग तोड़ेंगे और रे को अलग डालेंगे और बीच में विधा लिखेंगे तो सम विधान हो जाता है यानि समता का विधा विध्या तो सम विधान की बात ही करते हैं समण लोग तो और वो आये जिनोंने LLB, जिनोंने वकलात, जिनोंने बड़ी बड़ी डिग्री विग्रिया ले रखी हैं, उनको लगता था कि सम्विधान पढ़ने से, सम्विधान रटने से, सम्विधान पर तरक्वितर करने से, और सम्विधान की पूरी वकलात करने से सम्विधान बसता सम्विधान में लिखा हुआ है, सम्विधान कैसे मजबूत होता है, सम्विधान कैसे कमज़ोर होता है सम्विधान को भी बहुमत की आवशकता होती है, सम्विधान को भी लोगों की आवशकता होती है लोगों ने ही सम्विधान बनाया है, लोगों का ही सम्विधान है, लोगों के लिए ही सम्विधान है कुछ ओको अच्छी लगी बात, पर जिनको समझ में आ गई, वो रुख गई और जिनको नहीं समझ में आ आए, उनके एगो हट होगे M.V.M. के सिकार होगे, वो दायबाय होगे पर समण संके लोगों की जो बुद्धी का विकास वो इतना जादा हुआ कि अब वो जहां भी जाते हैं बाकी सारे लोग बुद्धी की स्थर में तर्क वितर्क में उनसे कम पड़ते हैं ये कोई खुशी की बात नहीं है पर ये कोई दुख की बात भी नहीं है खुशी की बात इसलिए नहीं है क्योंकि अगर तर्क वितर्क सीखा और जानकारी है तो जानकारी को आगे बढ़ाना है जानकारी से किसी पर रौब नहीं काड़ता है हम परिसान है कि जो लोग थोड़ी सी जानकारी लेके और रौब जारते हैं और पूरी बात नहीं बताते इसलिए समर्शन्योग कहा गया कि भई ये जो जानकारी है ये जानकारी आपने बढ़ानी है लोगों को सिखानी है इसका रौब नहीं इसको तर्क वितर्क में हार जीत का मुद्दा नहीं बनाना है ये पुराना नियम है और ये संग में नियम पास हुआ क्योंकि बुद्ध ने एक वार भिक्वों को अपनी सक्ति का प्रदसन करने के आरोप में एक संगादी सेस बनाया और भिक्वों को सक्ती का प्रिदर्शन करने की पूरी तरह से मना ही कर दी पब्लिक में अपनी सक्ती का प्रिदर्शन नहीं कर सकते ठीक वो नियम यहां बना कि आप अपनी संग की सक्ती का चाएं वो तरकी है चाएं वो संगात्मक है चाएं वो बलकी है आपने कभी भी उसका इस्तमाल पबलिक में नहीं करना है पबलिक में जब भी करना है जन जागरन करना है जन जागरन होने लगा लोगों में बात बने लगी पर जो लोग ऐसे थे जिन्होंने ये सोचा हुआ था कि जंजागरण वही करेंगे, उनके लावा कोई और करेगा नहीं, और कोई करेगा तो उसको छोड़ेंगे नहीं, उनको परिशानी होने लगी, ऐसे लोगों में आम लोग रही थे, ऐसे लोगों में संग्ठन वाले लोग थे, अब जो जगड हैं, ये तरक्की को हमारे लोग हमारे अंदर ही रोकते बैठे हुए हैं, और हमारे सारे अधिकार इसलिए जा रहे हैं, क्योंकि ये रास्ते में बीच में रुकावट बैठे हुए हैं, ये बात को समझ के भी नहीं समझ समझ रहे हैं, तो वो सारे के सारे लोग जितने भी उनकी पहचाण की गई और वो पहचाण सारे लोगों ने मिलके की तो पताचला कि हमारे जो 29 लाख संक्षन है वो 29 लाख संक्षन एकटे नहीं हो रहे तो बात-बातों में बात बनी कि बैचलों को एकटा करते हैं तो वीदा प्रॉपल के नाम से इखट्टा होने लगे क्योंकि सम्विधान की लाइन थी वीदा पीपल हम भारत के लोग तो उनको बताने लगे कि भाई हम भारत के लोग हैं हम सारे भारत के लोग हैं आप इखट्टे हो जाओ बहुत खुशा मत की उससे पहले उनके संग्ठनों की मीटिंग भी लगाई उनको यहाँ बुलाया भी पर वो सभी राय दे के चलेगे सारे सारे जितने भी आये सुझाब दे के चलेगे यहाँ तक भी कहा आमने के भाई आप डिकलियर करो के आप दो संग्ठन इखटे होगे तीन होगे डिकलियर करने में क्या जाता है इखटे होने में क्या जाता है अच्छा है लोगों को एक साथ कुछ ना कुछ मिलेगा पर वो नहीं इखटे होगे बहुत सारी बाते हैं उनसे हुई पर वो इखटे होने के नाम पर मना किसे नहीं किया पर इखटा कोई हुआ भी नहीं तो क्या करें क्योंकि आँखों के सामने बच्चे बेरोजगार हो रहे हैं भारत की आधी आवाजी इस समय नौजवान हैं कुछ चोटे बच्चे हैं 30-35% नौजवान हैं कुछ अधेर हैं बूड़े कम हैं अभी पर अगले पास साल में तो यह सब बड़े होंगे अधेर हो जाएंगे कुछ बूड़े हो जाएंगे जो सरकारी नौकरियों में हमारे 20 लाक लोग थे खाली स्टिडल कास्ट की बात करना हूँ पूरे समड़ों की बात नहीं करना है क्योंकि OBC को बाद में मिली है और OBC को अगर लगा लें इस समय भी तो 50% के आस पास में लोग रहे होंगे यह से कम थोड़े से हैं तो इतने सारे जो लोग थे वो लोग दोवारा नौकरी में नहीं आने वाले इसलिए नहीं आने वाले के नौकरियां के लाइक लोग हैं नहीं इसलिए नहीं आने वाले के नौकरियां ही नहीं रहीं रिजर्वेशन पूरा है कैंडिडेट पूरे हैं इलिजिबल हैं बलकर more than eligible है चप्रासी के नौकरी के लिए पीएशडी वाले एंफिल वाले भी पर्चा भर रहे हैं तो eligibility बहुत ज़्यादा है दस इंजिनर मांगो तो दस लाक इंजिनर की पर्ची आ जाती है पर वैकेंसी खतम कर दी डिपार्टमेंट बेच दिये डिपार्टमेंट लोग पैंसनर हैं उसमें अभी मर जाते हैं उनकी पैंसन आधी हो जाती है जब उनका पार्टनर मर जैता है तो भी क्रृतम हो गया नगान नगा leaking जाई की नौकरी नहीं कि तो हमारे पढ़ें लिखेंट लोग करेंगे क्या तो पता चल्द कुछ नहीं कराएं क्योंकि एक भी फैक्टरी ऐसी नहीं है जिसमें हमारी लोगों को नौकरी मिले और अगर नौकरी मिलेगी तो शोषन होगा कैसा शोषन होगा जिस काम की कीमत भारत के बाहर दो लाख रुपे है और वो भी हफते में पांच दिन और एक दिन में आठ घंटे यानि 40 घंटे काम करना है चार हफते काम करना है एक सोषाट घंटे की कीमत दो लाख रुपे है यहां पर बारे घंटे काम करना पड़ रहा है चैसा दिन काम करना पड़ रहा है और उसको पैसे मिलने 17,000 रुपे 15,000 रुपे 16,000 रुपे और आठे का भाव है 45 रुपे किलो और 45 रुपे किलो तो सर्वाइब कैसे करेगा परिवार बस इतना ही है कि एक टाइम की रोटी खाएगा तो पढ़ नहीं सकता तो पढ़ेगा नहीं क्योंकि पढ़ाई के रास्ते बंद हो गए बंद कर दिये प्राइमरी स्कूल बंद किये जा रहे हैं आप खबर सुनने हो कि प्राइमरी स्कूल बंद हो रहे हैं और हरियाने के अंदर तो कमाल हो गया सरकारी स्कूल में जाएगा तो बंद किये जा रहे हैं और प्राइवेट स्कूल में जाएगा तो सरकार उसको पैसा दे रही है, पुरत स्वाहन कर रही है, यह आपने खुद के स्कूल बंद कर रही है, और प्राइबेट स्कूलो को बाकाइदा बच्चों को पढ़ने के लिए पैसा दिये जा रहा, ताकि बच्चे सरकारी स्कूल से नाम कटाएं, प्राइवेट में एडमिसन हो जाएं, फिर प्राइवेट सरकारी स्कूल में जब एडमिसन होंगे नहीं तो उनको बंद करना आसान हो जाएगा, जब हैं ही नहीं कोई तो बंद हो जाएगा, प्राइमरी स्कूल बहुत सारे बंद हुए, यू कोर्सों की बहुत ज़्यादा कीमत हो गई सरकार ने ना तो कॉलिज बढ़ाए और ना ही कि कोई संसादम किया ताकि लोग उसको सस्ते पढ़ सकें तो अब पढ़ने वाले ज़्यादा है और वेकेंसी है नहीं तो बेचो अपना घर अब आपको तो पता है कि बच्चे को पढ पढ़ना चाहिए पर बच्चों पढ़के क्या करेंगे क्योंकि पढ़े हुए पहले ही बहुत हैं यह और पढ़ेंगे तो यह मजदूरी के लायक तो रहेंगे नहीं और मजदूरी करनी भी नहीं चाहिए तो मजदूरी करेंगे नहीं और करनी चाहिए नहीं और जो इनके जौब मिलेगी नहीं क्योंकि सरकारी जौब में कम हो गई, कटेल हो गई तो आप कंप्लेंट नहीं कर सकते कि आपको नौकरी नहीं मिलती अब अगर एक लाख बच्चे हमारे हैं और उन पे अगर 10-9 नौकरी निकलती है पर यहां वो भी नहीं है, कोई मांगता नहीं सरकार, देती नहीं तो क्या करें सरकारी, लोग क्या करें तो इंडिस्टी में कहीं कुछ ऐसा है नहीं कि हमारी इंडिस्टी हो तो उसमें लगेंगे नहीं यूनिवस्टियां कॉलिज हमारे नहीं है सरकार वाले बंद हो रहे तो जो ज़्यादा पढ़े लेखे लोग है उनको एसोसेट प्रोफिसर प्रोफिसर की मिलेगी नहीं और वैसे भी पिछले दिनों दिल्ली में प्रदसन हुआ कि जो प्रोफिसर है या एसोसेट प्रोफिसर है उनको एड़ॉक पर रखा जा रहा है यानि उनको पर्मानेट नहीं रखा जा रहा है उनको टेमपरी रखा जा रहा है और टेमपरी रखने का चलन पूरे भारत में बहुत तेशे पिछले 10-15 साल में बीस साल में निकल के आया है, सबी नो-नोकरीयों पे invarii डखा जाता, एर ड़फ पे रखा जाता तो हमाने कुछ कुछ स्कूरिटी नहीं होती, जब चाया जब उड़ा दो, जब चाया जब जब निकल दो, और जिसकी स्कूरिटी नहीं होती, स्पूरचा नहीं होती, वो डबलफ नहीं करती फैमिली उसको चिंता रहती है वो उसके फैमिली के अंदर विकास नहीं हो सकता क्योंकि वो आगे की योजना बना नहीं सकता ये एकाफ़त आई उसके बाद में देखा कि भी खेती किसानी कर ले तो किसानों का वैसी मामला खराब है क्या। कि किसानों की जो फचले से बिक्ती सक्ष दलाल जब सो खञेद लेता है तो वही डबल देट में हो जाती है ये तो अलग बात है प्र हमारे लोगों के पास तो खेती भी नहीं है जमीनी भी नहीं है उनकी हाला तो और ज़्यादा खराब है तो खेती हैं मजदूर हैं मजदूरी करने सकते क्योंकि ट्रैक्टर आगे मशीने आती जा रही है और सारी की सारी जो सिफ्टिंग है पहले गहूं कटा करता था तो पंद्रह बीज दिन एक मेहने तक गहूं की कटाई चलती थी मसीन तीन चार दिन के अंदर फूरा खेत कर देती हैं तो लेवर को क्या मिले क्या उसको गहूं मिलेगा तो वो ज़्यादा एकटा करनी पाते और खेत उनके है नहीं तो खेत में मजदूरी लगबग कम होती जा रही है खतम होती जा रही है तो विदेश नहीं जा सकते क्यो वहां उनको वर्क वीजे नहीं अलोट हुआ उनको वैसे भेज दिया और वहां जाके जेल भी हो जाती है कि वार एक परिसानी के साथ दूसरी परिसानी फिरी आ जाती है तो क्या करेंगे और हमारा कहीं ऐसा सिस्टम नहीं है कि हम अपने लोगों को कोई सुरक्षित तरीके से कोई रोजगार या कोई काम या कोई चीज उनको दे पाएं क्योंकि मार्केट में अगर वो जाते हैं और दुकाने खोलते हैं तो दुकाने चलती नहीं हैं दुकानों पे कास सिस्टम पूरी तरह से लागू है यानि कि इतना बारी कास सिस्टम है कि अगर एक बनिया दुका जाने नहीं देता, उसको भढ़का देते हैं, उसकी काश बताते हैं, या उसका कहता माल घटियां हैं, पर वो प्रोपकेंड़ा करते हैं कान से कान में, बहुत मुस्किल काम है बजार के अंदर अपनी दुकान को सर्वाइब करना, किसी बड़े सहर में, किसी कौने वोने में ह हो जाए, चल सकती है, जहां भीड़ बहुत होती है, जहां लोग एक दूसरे को पूछते नहीं है, जहां इतनी भीड़ है कि किसी को फुर्सत नहीं है, पर छोटे सहरों में, कस्वों में, गाउं में आप दुकान नहीं खोल सकते, और बड़े सहरों में दुकान खोल इंडिस्ट्री नहीं तो मैनुफेक्शन ही कर सकते तो हमारे लड़के क्या करेंगे उपर से अभी मसीनी युग आ गया है मसीनी युग का मतलब यह है कि अगले 20-30 साल के अंदर हर काम मसीने करेंगी हर काम रोबूट करेंगा हर काम आर्टिफिशल इंटेलिजेंस करेंगी त और सरकार हमको बेरोजगार भत्ता या जो बिना काम का भत्ता वो हमको देगी नहीं क्योंकि यहां ऐसा पिछलन हैनी कोई मानता नहीं तो खाएंगे क्या तो करेंगे क्या तो जो व्यक्ति के पास में काम नहीं होता उसको खाने को नहीं होता उसकी सेहत कम होती चले जाती ह आपने देखा होगा लेवर की जो किलास है जो लेवर के लोग है उनकी कमर 26, 27, 25, 28 होती है उनकी कमर 32, 34, 36 नहीं होती आप ध्यान से देखो जिल लोगों के पास में सब कुछ है उनकी कमर 32 से बड़ी मिलेगी 34 मिलेगी 36 मिलेगी 40 मिलेगी 42 मिलेगी पर जो लेवर हैं उनकी कम तिनबर 32 से कम मिलेगी, 30 से कम मिलेगी, 28, 26, 24 ऐसी मिलती है उनकी कमर, क्योंकि उनको खाने को नहीं मिलता, दिनबर वो महनत करते हैं और उनके सरीर में इतना भी नहीं जाता, उनको मिलता है नहीं दिया नहीं जाता, कि वो अपने सरीर को अच्छी तरह से ऊड़ जा भी दे स वो ने आगे की सोचना शुरू किया, तो आगे की ना सोचें इसलिए हमारे सारे संसादनों, सारी अपोशुटी धीरे करके खतम होने लगी, ये बात संग्ठनों को बताई गई, और संग्ठनों से कहा गया कि भाई, इसको आप रोको, इसको आप ठीक करो, पर संग्ठन आपस में 29 लाग टुकडों में तूटे रहे और अपसोस इस बात का ये है कि हमारे बच्चे की लास गिरती है तो ये संख्ठन फोटो खिच्वाने जाते हैं अलग-अलग राजनितिक लोग हमारे सरकारी डेपार्टमेंट बिकते हैं तो ये अपने हमारे डेपार्टमेंट को भी नहीं बचा पाए हमारे अधिकार क्या बचाएंगे हमारे जो वकील हैं पूरे भारत में हजारों की संक्या में हैं पर दिल्ली के अंदर ही अगर मैं आपको बता हूं तो यहां दस्यों संटर बना रखे हैं और एक दूसरे के दुनिया का सबसे मजबूत सिस्टम है बुद्धिष्ट लोग पूरी दुनिया में आर्थिक इस्थिती में सुपर पावर हैं यानि पैसा उनके पास बहुत है और वो मदद भी करना चाहते हैं पर यहां सिस्टम एक है और यह वो सिस्टम है जिसमें तीस करणों लोग जुड़े हुए हैं तो वह आप की मदद करेगा अभी गौर्मेंट ऑफ इंडिया ने एक बुद्ध का काईकर्म लगाया उसमें अमबेट कराई बुद्धिष्ट की या जो एक्शल बुद्धिष्ट है उनका कोई भागी तरही नहीं है पर पूरी दुनिया को यह पताया जाता है कि यह बुद्धिष्ट कंट्री है और यह काईकर्म लगा तो जो कम्यूकेशन में और जो अपने आपको प्रिजेंट कर देगा वह बाजी माल ले जाता है भारत में 70-80 साल से और उससे पहले पहले से भी बहुत सारे बुद्धिष्ट कंट्री बुद्धिष्टों के लिए बहुत सारे पासा देते हैं बहुत सारी मदद देते हैं बहुत सारी सब्स्ट्री देते हैं पर वो उन लोगों के पास जा रही है जिनोंने वहां अपनी जड़ें जमा रखी हैं और यहां तो आपस में जूतम पत्रम हो रही है यहां तो लड़ रहे हैं यहां तो भिकों ने मट खोल लखे हैं अलग लग सिस्टम बने हुए हैं और कोई कहता भी नहीं उन से तो इसलिए वो मदद भी हमको नहीं मिलती हम रिलीजियस भी बहुत नहीं हैं और भिकरे उए बॉटे हुए हैं यह समस्य हैं भिकों से कही हैं कि तुम क्या करई पर वह म स्äter का का एकंव लागा आफें lors मिल जते रहें 187 रुपी जा हैं ओंद दूसरे सेरे में चला जाते हैं थी अमस्कार भी कर्ते हैं छीवरं देखके भीते हैं नमस्कार भ करता है एक गाड़ी पकड़ा दो उनको कुछ नोट दे दो उनको जो होटर होटर में ठ्थेर जाएं कुछ उनको मोजमस्ति के लिए मोबाइल सवायल दे दो और कुछ उनको कर दो और उनसे हाहला करा लो उन्हें पता क्या होना उनके लिए वही जिंदगी है मज़ा आ गया बस कहां गाड़ी का सोचा नहीं, कहां फॉर्टूनर आ गई, कहां मूबाइल का सोचा नहीं, कहां एपल का मूबाइल आ गया, कहां उन्होंने सोचा नहीं, उनको फाइफटा उटल में खाने मिल लाए, कहां उन्होंने सोचा नहीं कि बड़े-बड़े मीडिया के साथ में फ आए जो भी लोग आए या ना भी आए तो वीडियो बना के बताया गया या ना भी आए तो संग के जितने लोग हैं वो सब बता रहे हैं या ना भी आए यहां तो बार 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 उनको समण गंत के थो बताया जा रहा है बहस हो रही है बाचित हो रही है पर मरने को त्यार हैं एकटे होने को त्यार नहीं है यह बात बहुत बारिकी से अच्छी तरह से समझ में आई कि यह संग्ठन ही है जो हमारा सबसे ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं बाकी चीज़ें तो किलियर हैं समधान कहता है एकटे हो जाएए अपनी हिस्तेदारी ले जाएए कितने प्रधान मंती बना लो समध संगतो राज्जीती में कभी जाएगा नहीं यह तो बात बलकुत साफ है तुमने प्रधान मंती बनाये पर तुम इखटे हो कर आओ और वो कहते हैं इखटे भी आप करो जी बताओ हमेंसे कौन प्रधान मंती बनेगा बढ़ाओ जिसको ब और सब एक दूसरे को दोस्त दे रहे हैं पर एकटे नहीं होते और सब कहते हैं कि एकटा होना चाहिए एकटे होना चाहिए पर एकटे नहीं होते लड़कों ने पार्टियां बना लिए कोई समाज में कहने वाला नहीं है उनको अरे मूर्ख हो ये जो तुम अलग-अलग पार हो रखे हैं, OBC के लेक्ट टुकड़े हो रखे हैं, ST के लेक्ट टुकड़े हो रखे हैं, कितने इखटे करोगे, अगर STB इखटे करोगे तो 20-21% है, तब भी पूछनी हिलती कुछतेगी, तुमको कम से कम 40% तो इखटा होना पड़ेगा, तब जाके कहीं कोई तुम जीतोगे और वो भी पूरे देश में, पर ये बात वो सब जानते हैं, पर वो पहल नहीं करते हैं, क्योंकि क्या होता है, कि उनको कहीं न कहीं कोछ टुकड़ा मिल जाता है, बस टुकड़ा मिल गया, उसको चाड़ते रहते हैं, उसी में उनकी जिन्दी सफ़ हो जाती है, उनको कोई लेरंदर नहीं है, कुछ लोगों न धंदा बना लिया, क्या धंदा बना लिया, चलो विदेश, बावस आपकी जैनती आती है, विदेश चले जाते हैं, मौका ढूंडते हैं, कोई उनको टिकेट में रहते हैं, अब उनकी जो आइडेंटिटी है, अब उस देश की आइडेंटिटी है, वो यहां के लोग नहीं है, वो समड़ बेसक हैं, पर वो संपन है, वो सुरक्षित हैं, वो विक्सित हैं, उनको विकास हैं, उनको वहाँ बेरुजगार भत्ता मिलता है, उनको सब्त वो प्रस्थिती लेते हैं तो यहां के लोगों को इन्वाइट करते हैं कि हम बावा साब मेड़कर का जैनती मिना रहें आईए यहां के लोग वहां जाते हैं तूटा फटा सा भाशन होता है वहां पर भाशन भाशन देखा जाते हैं उदर के लोग भी खुषता जाते हैं कि हमने बावा साब की जैनती मनाई हमारे फोटूखजगे इदर के लोग आ के यहां रौब जारते हैं मैं UK गया, मैं कनारा गया, मैं अमरिका गया, मैं यहां गया वो गया पर होता हाता कुछ नहीं है अधिकार नहीं रुकता एक भी अधिकार सारे जा रहे हैं मूल बात ये है कि हमारे इतनी बड़ी जो एक्टिविटीज हो रही है उससे हमारा बचा क्या और बढ़ा क्या बावा साव अम्बेट करने कभी भी फूपा की राजनीती नहीं करी फूटो खश्वानी की राजनीती नहीं करी बावा साव अम्बेट करने जितने भी काम किये वो सारे के सारे सौल्ड किये वो सारे के सारे ऐसे किये जिनके कारण आज हम यहां बैटे हुए हैं पर हमारे सत्तर साल में संग्ठरों ने जितनी भी कारे किये वो सब फोटो खिच्वाने के फूफा के किये इसी बात के किये कहीं उनको कोई MLA बना दे, कहीं कोई उनको राजसमा में MP बना दे, कहीं कोई मंत्री संती बना दे, कहीं किसी बोड का मेंबर से मर बना दे बस इतना ही है, बावस आपकी जितनी कमाई थी, वो सारी चट कर गे सारी खा गे, बच्चे मरने वाले हैं, ये ध्यान नहीं किसी को और बच्चे सबके मरेंगे कोई अगर ये सोचता है कि मेरे बच्चे बजदाएंगे मैं तो मंत्री हूँ संत्री हूँ या मैंने कुछ प्रॉपर्टी खटी कर लिया है या पैसा कर लिया या मैं दबंग हूँ या मैं पड़ा लिखा हूँ या मैं इंटलिजन्ट हू भूल जाएए, समराट असोक के समय तो हम समराट थे, समराट असोक के समय तो हमारे पास में हर्चीज थी, हमी बैग्यानिक थे, हमी सेना पती थे, हमी सेना थे, हमी दाजा थे, हमी बैपारी थे, हमी किसान थे, जमीनों के मालिक हम, एरान के मालिक हम, अफकानिस्तान के मालिक हम थाइलेंड के मालिक हम और ये पाकिसान के जो मालिक हम भुटान के मालिक हम नेपाल के मालिक हम स्री लंका के मालिक हम कितनी बड़ी मिलकत थी हमारी चली गई सारी सारी समडों की थी चली गई को कि खटे दी रहे पाए नसा हो गया एहम वहम का फिरी खानी गात पड़ गई इसलिए समड संग में जितने लोग आए उनसे जब बाचीत होने लगी तो उनमें कुछ लोग ठहर गए कुछ लोग रुक गए उनको कहा कि बात ठीक है हम मारे जा जा रहे है और उन्हें अपना काम सुरूख करना सुरू किया लोगों में परचार परसार का काम को नसू किया थोड़ी बात बनी थोड़े से हिले, थोड़े से चंदा बंद हुआ थोड़े से नियम बने, थोड़े से काम हुआ बार बार उनको पताया गया देखो भाई, पुराने जमाने में एक सन्निपात बहुल होता था आज भी सन्निवार है पुराने जमाने में हम सारे लोग मिला करते थे उनको याद दिलवाया गया कि देखो बुद्ध ने बताया है कि जो लोग सन्निपात बहुल करेंगे सन्निवार को लगाता मिलेंगे बहुमत संक्या में बहुजन संक्या मे बहुत संक्या में, जादा संक्या में इखटे होंगे, उनको कोई नहीं हरा सकता, ये बात हमारी समझ में नहीं आई, पर दूसरे लोगों की समझ में आ गई, कुछ लोगों ने संग बनाया, उन्होंने कहा कि संडे को कोई काम नहीं होगा, संडे को गिरजा घर में मिलेंगे ह वो संड़े को गरजा घर में मिलते हैं इकटे होते हैं अपनी थाकत बढ़ाते हैं कुछ भी लोगोंने चुती होगी इस दिन हम अपना काम कर Rainbow करें कुछ लोगों सिस्टम फोरी दुनिया को समझ में आ गया हमको समझ नहीं आ इसलिए हम संद्निवार को नहीं जोडते हैं उन लोगोंने पूरी कर दी जो हमको इखटा नहीं होना चाहते चाहते हैं उन基本 कर दिए वहां वैंकि दिमाग Favorite भोर सनिवार को भूल गए अपने अस्त्र को भूल के सस्ट्र को भूल गए संही बंद कर दिया सनिवार को मिलना बंद कर दिया, और ज्यादा पतन हो गया, तूट गए, सारी चीच चली गई, सिक्षा विक्षा सब धीद्रे करके बदल दी, सब दो बदल दिये, अर्थ बदल दिये, चीचीचें बदल गई, और हम धीद्रे करके टुकडों में तूटते चली गए, बावा साब ने हमको कोटू की जैकारा करते हैं, जैभीम करते हैं, चंदा लेने की नहीं है, पर कोई बात नहीं मानते हैं, हम उनकी बुद्धी का लोहा नहीं मानते हैं, हम यहां बड़े-बड़े भाशन देते हैं, बावा साब दुनिया के आधुनिक भारत के नंबर वन ग्याता, ओबामा न संग्धं अपनी विचारधारा पे चलते हैं बावा साहापकी विचारधारा पे नि stand नी रहो उससे कैसे बचते ये बात हमने बावा साब अमबेटकर का जो परिवार है उनके दो लोगों से पूछा एक से हमने मुंबई में पूछा एक से दिल्ली में पूछा दोनों बावा साब अमबेटकर के परिवार की लोग हैं दोनों से कहा कि भाई बावा साब ने खटा होन क्या लोग क्या सोचेंगे जब आप इखटे नहीं किसी एक मंच पर नहीं आते आप एक साथ नहीं आते वैसे तो परिवार बात में बावा साब ने मना किया है पर फिर भी आप हमारे क्योंकि बावा साब के परिवार के हो मानने हो सर्टाज हो हम तो मानने को त्यार हैं पर इ ये बात हमने कही, भै इकटे होके आओ चंदा ले लो, पर इकटे होके तो आओ, दुस्मनी हो गई, लोग कटे लगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि होता है, जिसके पेट पलात पड़ती है, जिसका पैसा बंद होता है, लोगों की साल भर की आमदा नहीं होती है, ये 14 अप कर में 29 लाग टुकड़े हो गए, और हमारे सारे अधिकार चलेगे, तुमारा खुद का पेट देखें, या ये जो करोड़ों, 120 करोड़ों बच्चे है, उनके पेट देखें, उनकी चेरा देखें, क्या देखें, तो इसलिए कोई नाराज होता है, तो हो, कोई अगर ये कह क्या भारी नहीं होगी, समिदान हमें, हमारा अधिकार देगा नहीं, हम जीत नहीं सकते, जब तो जुड़ेंगे नहीं, तो फिर दिक्कत कहा आ रही है, फिर परिसानी कहा रही है, फिर ये बंद करो सारे सिस्टम, ये 29 लाग ये 29 लाग जो संग्ठन है, इनके सटड़ाउ करो, इनको बंद करो, और अगर बंद नहीं कर सकते हो, इनको तो मर्ज करो, और मर्ज नहीं कर सकते हो, तो इनको एक करो, और एक नहीं कर सकते हो, तो संग के साथ खड़े हो जाओ, या संग को बताओ कि संग कहा खड़ा होना है, जहां तुम इखटे होते हो, संग वहीं, औ और जहां से लोग अलग-अलग हो जाते हैं, वहां से संग तूट जाता है। रुपता है इस लिए ये संग का जो पई या है यह संग को चला रहे है तो जूट है अफगा है संग का पवत्तन तो उसी समय से हो गया था जब भावासूबन ने धम्चक पवत्तन किया था क्योंकि बुद्ध उन्होंने जब धम चक पवत्तन किया था, उन्होंने पहले संग का चक बनाया था, अगर संग का चक नहीं चलेगा, तो धम का चक नहीं चल सकता, कोई कितना भी धम भीरू हो, धम का कितना भड़ा भक्त हो, कोई धम का कितना भड़ा जानकार हो, कोई धम का कितना भड़ा प् दिया तो उसको कहना पड़ेगा, कि पैले पाँच लोगों का संग बनाया, फिर साथ का संग बनाया, पाँच का संग बनाके धम दिया, उन्होंने रास्ते में चलते हुए धम देना शुरू नहीं किया क्योंकि वो भी जानते थे कि संग सबसे बड़ा है संग से बड़ा कोई नहीं है संग से बड़ा धम भी नहीं है और संग से बड़ा बुद्ध भी नहीं है बेसक बुद्धंग सरणनंग अच्छामी पहले आता हो बेसक धंगं सरंणंग अच्छामी दूसरे नमबर पे आता हो, पर संग बना सबसे पहले है, धंग सीखा तो एक व्यक्ति तक रहा, बुद्ध तक रहा, पर संग सीखा, संग बनाया, तो धंग बढ़ गया, पांच लोगों तक फैल गया, अगर संग ना बनता, तो धंग एक व्यक्ति तक रह जाता और ऐसे धम के जानकार बहुत हुए जिनको पच्चिक बुद्ध बोलते हैं जिनोंने संग नहीं बनाया उनका पता भी नहीं है कि कौन कौन से पच्चिक बुद्ध बस वो पच्चिक बुद्ध के हमें नहीं पता था कि इसके क्या पढ़ना माने वाले हैं और हमें आगे भी नहीं पता कि इसके अभी क्या पढ़ना माने वाले हैं पर हमको इतना पता है कि संग कभी खाली हात नहीं आते हमको ये जानकारी पहले वाले संगों से है कि संग सब कुछ दे के जाते हैं जो संग मे होता, अखेले होते हैं उनका शिक्कार होता है, यह जानकारी हे हमारि लिए भूत है हमें कोई il here nổiखनी करना हमें तो āपावा साब की net पर पूरा यकीन है कि हम को अर्गनाईज लेना है हमें तो बुद्द की उस बात पर पूरा यकीन है कि संग में सकती होती है, संगन स्रणग अच्छामी, संग की स्रणग में जाना है हमें तो इस बात में पूरा यकीन है कि हमारे जितने भी समण धम के लोग थे समण धम के चाहे बुद्ध हैं, चाहे संतर अविदास हैं, चाहे संतर गाड के हैं चाहे वो नामदेव हैं, चाहे वो तुकाराम हैं, चाहे वो गुरु घखाजदाती हैं, चाहे वो गुरु चांठाकुर हैं, कोई भी संत हैं, वो सारे संतों ने एक ही बात कहिए, कि संगत करो, संगत करो, संगत करो, साथ साथ रहो, तो हमें उनको पढ़ना नहीं है, ना उन को challenge करना है उनकी बात को मानना है हम तो मानते हैं तो हम अपने माबाप की बात ही मानते हैं जो ये कहते हैं कि भीया कुनवे महले में संग संग रहना अपने घर में संग संग रहना हम नहीं identify करते हम नहीं चेक करते हैं उनको हम नहीं उसमें PhD करते हमने तो मान ली इस को और उसी पर काम करना सुरूर कर दिया और उसके प्रणाम अच्छे आ रहे हैं उसके प्रणाम इतने अच्छे आ रहे हैं कि आज हम किसी भी शहर में जाते हैं उस सहर में अगर संगी होता है तो डर नहीं बस फॉन कर दो WhatsApp डाल दो कि यह दिक्कत है तो कोई ना कोई संगी आके मदद करने के लिए आ जाएगा यह भरोसा हो चला है और यह भरोसा लाख रुपिया खर्च करके पर नहीं हो सकता जो भरोसा सिर्फ संगती करने से और साथ साथ रहने से होता है इसलिए नागपुर के अ तो पूरे देश और पूरी दुनिया में जो लोग इखटे होते हैं वो अपने दिन वाले दिन जो उनके दिन मुकरर हैं जो उनके उत्सव हैं जो उनके फेस्टिवल हैं वो सारे के सारे एक दिन एक सहर में एक जगए खटे होते हैं अगर हम मुसलमानों की बात करें आज इद है तो इद पर आज देखोगे कि आज जो नमाज अदा हुई है वो नमाज नहीं है वो बेसिकली असेंबली है और वो जो असेंबली है वो बड़ी में मस्जिद में होती है जिसको जामा मस्जिद बोलते हैं आज छोटी मस्जिद में इखटे होते हैं क्योंकि पूरा शे discipline कितना है और जो नवाज में एक विक्ति करता है वो सारे उसको follow करते हैं चाया उनको नवाज आए या ना आए पर वो अपना discipline अपनी commitment अपना वेवार बता के जाते हैं कि हम एक unit हैं और ये हमारा दिन है सुक्रवार को तो मिलते ही मिलते हैं इसाई का जब दिन आता है गुड़ फ्राइडे आया जो भी आये वो सब एक साथ एक खटे होते हैं एक साथ खड़े होते हैं एक सुर में आवाज करके बोलते हैं वो अपना discipline सो करते हैं कि हम सब एक हैं इसलिए पूरी दुनिया के में 2 अपरेल 2021 को तै हुई संगने तै की के हम अपने महापुरसों का एक सहर में एक समय एक इस्थान पर एक जैनती मनाएंगे कि बाद में अपने अपने घरों में अपने विहारों में जाके खुम मनाईए, रोज मनाईए, पूरे महीने मनाईए, उसकी चिंता नहीं है, पर एक सहर में सामुई क रूप से एक साथ असेंबली करेंगे, असेंबली करना मकसद है, जैनती बहाना है, महापुरुष चले गए हैं, उनके जाने से, जैनती मनाने से महापुरुष दुबारा नहीं आने वाले हैं और अगर हम एक साथ महापुरुस के नाम से इखटे होते हैं तो जैनती होती है और अलग-अलग इखटे होते हैं तो मरंती होती है क्योंकि इखटा होना strength है power है हमें बहाना चाहिए इखटा होने का strength होने का तो पांच मई को फिर बुद्पूर्ण मा आ रही है कि बावासाव अंबेट करका जो 14 अप्रेल है कुछ लोगों ने चैलेंज में ले लिया उन्होंने ज्यादा चंदा इखटा किया उन्होंने का समण संग को दिखाना है और चंदे को खूब सारा इखटा करके लाना है उन्होंने खोब उल्टी सीदी लोगों को पट्टें पढ़ाई किये यह कि यह और चंदा इखटा करा सब हवा में उड़ा दिया कोई फाइदा नहीं इतनी सारी जैनतिया भी हुई हैं जो हूई कोई अधिकार नहीं बचने वाला कहीं कोई strength नहीं सो होती है एक सेहर के अंदर अगर किसी ने 10 जैनतिया मनाई हैं तो 10 हिस्तों में तूट गए आपने अपना certificate दे दिया कि हम इस सेहर में 10 हिस्तों में तूटे हुए हैं आपने अगर 14 अपरेल को एक सेहर में 50 जैनति मनाई हैं तो आपने एक सहर में एक जैनती मनाई है और उसका बड़ा पॉलिटिव असर गया है क्योंकि हम अपना डिसिप्लिन सो करने के लिए निकल आए बहार हम अपना विवस्था दिखाने के लिए बहार निकल आए हम बता रहे हैं कि हम बिना पैसे के एक साथ एक जीके खटे होके दिखा सकते हैं और हम हो रहे हैं तो दूसरा मौका हमारे पास आ गया बुद्ध पूर्णमा का पर इसका प्रचार नहीं करोगे इसका प्रचार नहीं करोगे इसके लिए बहस नहीं करोगे तरक नहीं करोगे, वितरक नहीं करोगे, इसे लिखोगे नहीं, इसे न्यूज मनी नहीं डालोगे, न्यूज पेपर में छापोगे नहीं इसको, इसका वीडियो नहीं बनाओगे, इसका रील नहीं बनाओगे, तो साल लगेंगे सो, तब जाके एक सहर में एक जैनती मनेगी, पर अगर ये द्रट प्रतिग्या कर लो के पांच अपरेल तक धनादन धनादन लोगों को ये मैसेज देना है कि भाईया एक सहर में एक जैनती एक बंदना एक ही होगी और सब एक ही संग में रहेंगे चाहे तुम्हारे मदवित कुछ भी है पर बुद्पूर्णमा एक साथ मनेगी तो इसका मैसेज बिना बताए दुनिया में जाएगा और वो जब दुनिया में जाता है तब जैनती होती है क्योंकि दुनिया को पता चले कि हम अपने पुराने डिसिप्लिन में पुराने नियम में बापिस आ गए थाइलेंड को देखो थाइलेंड से कितनी सारी फोटो आ रही है आजकल थाइलेंड में इस समय छोटे-छोटे बच्चों को बड़े-बड़े बच्चों को लाखों की संक्या में शामनेर बनाया जा रहा है यानि उनको बुद्ध की टेनिंग दी जा रही है और ये बुद कौन जीते काऊं से, वो तो सब बारी पड़ेंगे, क्योंकि जिसके ही यहाँ इतना अनुसासन हो, वो तो सब हमारे यहाँ अनुसासन है यह नहीं, हम अलग-लग मनाते हैं, अलग-लग लाइन घड़े रहते हैं, टेडे-मडे बैठे रहते हैं, बड़ी मुश्किल से संख के अंदर चपले सीधी हुई है चपल सीधी हुई है पर लाइन अभी भी हलकी सी टेड़ी है तो लाइन भी सीधी हो जाएगी फिर हम जब पूरी तरह से सीधे हो जाएंगे तब हमारे अधिकार बापे साने सुरू हो जाएंगे discipline जो लोग होते हैं, चाहे वो military हो, चाहे वो police हो, चाहे वो civilians हो, चाहे वो भंते हो, चाहे वो भिकू हो, चाहे पढ़े लेखे लोग हो, चाहे अनपढ़ हो, पर discipline लोगों से सारी दुनिया घबराती है, चीटियां डिसिप्लिन में चलती है एक के पीछे एक एक के पीछे एक एक पीछे एक आप सोते रह जाते हो और वो आपकी मिठाई खा जाती है आपको पता भी नहीं चलता सिर्फ discipline के कारण और कितनी लंबी-लंबी दूरियां चलती हैं सिर्फ discipline के कारण तो discipline चीन्टियों से समझना चाहिए discipline मधुमक्यों से समझना चाहिए और हमको एक बुद्ध, एक सहर, एक संग, एक जैनती मनानी चाहिए इसके बहुत फायदे हैं अगर आप इस सब को घहराई से सोचोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे संग की जो सक्ती है वो एक होने में है और एक हर काम में एक होना है खाली एक होने का नाटक नहीं करना है क्योंकि खाली एक होने का नाटक करोगे तो परिणाम भी नाटक बाजी होगा और अगर मन से और सचे मन से एक होगे तो परिणाम भी सचे मन से और अच्छा ही आएगा तो परिणाम अच्छा चाहिए तो इसलिए मन से काम करना है जित दुनी की है जो जुड़ना चाहते हैं और जो जुड़ते हैं वो जीतते हैं, हम हर अलत में जीतेंगे, अगर हम डिसिप्लिन में रहेंगे, एक संग में रहेंगे, एक बात मानेंगे, सदा साथ रहेंगे, और ये काम बहुते से चला है, बड़ा अच्छा है, आज आत रही है, ठीक ठाक काम चल रहा है, आगे भी का साथ ने लाएंगे वहां उनको थाली मिलेगी थाली कीमत जो भी होगी 120-130 उपर वो उनको खुद देनी पड़ेगी और उस काली करम में आए वो काली करम हमारा इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि हमारे जो लोग हैं जो बावा साब को मानने वाले हैं और जो बुद्ध को मान में संगनमामी संगनमामी